बदायू में पराली जलाने को लेकर प्रिशासन सक्त दिख रहा है और प्रिशासन ने किसानों की बैठक और होर्डिंग्स के जरीए पराली ना जलाने की अपील की है तो प्रिशासन ने पराली को खेट में डाल कर खात बनाने के लिए किसानों से अपील की तो वहीं किसान य कि वह प्रशासन की तरफ से पराली ना जलाने की अपील प्रिसानों से कुझ आरे तो दूसरी तरफ किसानों में नाराज की आख इसमें शाषन के नर्देशों के अनुसार जो भी हमारे गन्ने या धान की पराली जलाई जा रही थी उनको न जलाने के निर्देश है और उस पर जहां पर भी घटना शंग्यान में आती है उस पर जो भी नेमानुसार कारवाई है तो कारवाई किये जाने के निर्देश है जिसमर जिसमें ये फैयार दर्ज कराने अर्थदंड लगाने सम्मनित जो भी ग्रामवाशी है जो इसके लिए दोशी है इसके साथ ही साथ जिन करमचारियों के छेतरों में हो रहा है उनको भी उन पर भी कारवाई करने के निर्देश है ये प्रिश्रासन कह रहा है कि पराली ना जले, पराली क्यों नहीं जले, पराली कैसे खतम होगी, जैसे अब हमारा गेहूं बोया जाएगा, तो जैसे कि पराली बगर जला है कैसे वो खेत हमारा बोया जाएगा, उनका कहना है कि खाल नहीं बैठता है, भुष जाती है, अगर अगर यह नहीं जलाने दें, तो हमारी जैसे गन्ना ले रहे हैं, तैसे पराली भी खरीदें, जैसे गन्ना खरीद रहे हैं, पराली का भी क्रेकेंट खोला जाए